प्रणाम देवियों और सज्जनों, the Hindu newspaper analysis video में तीन कलर के आपको हाईलाइट्स मिलेंगे। सेफरन कलर का मतलब होगा कि उस टॉपिक को डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। येलो कलर का मतलब होगा कि वो एडिटोरियल्स है, और ग्रीन कलर का मतलब है कि ये सिर्फ हेडलाइंस ही है, इसको सिर्फ हेडलाइन को रीड करके इग्नोर कर देना है, इसके डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। सीक्वेंस इस तरीके से होने वाला है। पहले हम लोग प्रीवियस डे के टॉपिक को रिवाइज करेंगे, फिर हम लोग 2 मिनट लगाएंगे और सारी हेडलाइंस को रीड करेंगे, जिसमें हम लोग मेजर टॉपिक्स की, एडिटोरियल्स की और जो ग्रीन वाली हेडलाइंस है सबके थ्रू गो थ्रू करेंगे। यहाँ पर हम लोग ग्रीन हेडलाइंस को हल्का सा 1-2 मिनट का टाइम दे करके एक्सप्लेन भी कर देंगे। Then हमारा टाइम आएगा मेजर न्यूज़ जो है उनको एक्सप्लेन करने का। इसमें we will be covering the topic in detail. तो जो टॉपिक सेफरन कलर में होंगे इनको डिटेल में पढ़ेंगे। फिर हम लोग एडिटोरियल्स को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे। आपको नोट्स वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा कर सकते हो कि जैसे आज ही वीडियो देख रहे हो, आज से 2 दिन बाद का एक सीक्वेंस बना लो। 2 दिन बाद इसकी जो PDF Telegram channel पर अवेलेबल होगी उसको बस रीड करना, कुछ नोट डाउन मत करना। मैं तो कहूँगा न्यूज़पेपर से और इस PDF वगैरह से नोट डाउन मत करो, सिर्फ रीड करो, अवेयर रहो एंड एक पेन और पेपर साथ में ज़रूर रखो, क्योंकि नोट्स तो नहीं बट कुछ वीडियो में ऐसी इंपॉर्टेंट बातें कभी कभी आ जाती हैं जो शायद नोट डाउन करनी पड़े। तो ओवरऑल 3 या 4 लाइन का कुछ आपको नोट डाउन करना पड़े एक दिन में तो वो काफ़ी है। नोट्स बनाने के लिए मैं कहूँगा कि मंथली मैगजीन को आप प्रेफर करो। PDF Telegram channel पर मिल जाएगी आपको इस वीडियो के अपलोड होने के कुछ देर बाद। Telegram Channel का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन है। Let's start. कल वाले टॉपिक एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हम लोगों ने सबसे पहले टॉपिक किया था जो राजीव गांधी का केस था, ये GS2 में। इसमें हमें सुप्रीम कोर्ट के बारे में, पार्डनिंग पावर के बारे में पढ़ना था। राजीव गांधी की जो पूरी स्टोरी थी वो आपको वैसे पता होनी चाहिए, बट एग्जाम में कोई आपसे पूछने वाला नहीं है। We talked about article number 142, जहां सुप्रीम कोर्ट के पास कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स आ जाती हैं। आर्टिकल 142 में सुप्रीम कोर्ट के पास कुछ डिस्क्रिशनरी पावर्स होती हैं जिससे वो कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड कर सकते हैं किसी भी ऐसे केस में या मैटर में जो पेंडिंग चल रहा हो। सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही कई बार यूज़ किया है ताजमहल को लेकर, भोपाल गैस ट्रेजेडी में एंड मल्टीपल टाइम्स। उसके अलावा नेशनल और स्टेट हाईवेज़ पर अल्कोहल वगैरह को सेल को बैन करने के लिए भी। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास था अबाउट the collegium system. ये भी GS2 का जुडिशरी का ही टॉपिक था। इस पर 2 बार क्वेश्चन आया, एक मेंस में भी आया था, एक प्रीलिम्स में भी आया था। Then collegium system जिसमें इस इवोल्यूशन हुआ था 3 केसेस से। फर्स्ट जज केस 1981, सेकंड जज केस 1993, थर्ड जज केस 1998। फर्स्ट वाले में उन्होंने कहा था कि CJI जो होंगे उनका रिकमेंडेशन इंपॉर्टेंट होगा। सेकंड जज केस में बताया गया था कि कंसल्टेशन का मतलब कंकरेंस होता है। थर्ड जज केस में बताया गया था कि जो कॉलेजियम होगा उसमें 5 मेंबर्स होंगे सुप्रीम कोर्ट के लिए। CJI उसको हेड करते हैं और उसके डिफरेंट डिफरेंट रोल्स होते हैं जुडिशियल अपॉइंटमेंट में CJI का, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का एंड हाई कोर्ट के लेवल पर हाई कोर्ट के जजेस वगैरह का। इसमें हम लोगों ने इसके इश्यूज़ देखे थे कि एग्जीक्यूटिव को बाहर कर दिया जाता है, फेवरेटिज्म नेपोटिज्म भी आ जाता है, चेक्स एंड बैलेंसेस को कहीं ना कहीं अपोज करते हैं, क्लोज डोर मैकेनिज्म होता है, सब कुछ बहुत सीक्रेसी में होता है एंड विमेन का रिप्रेजेंटेशन नहीं हो पाता है। तो इसको चेंज करने के लिए नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन लाया गया था 2014 के एक्ट के बाद, जिसको 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया था। इसलिए ये क्वेश्चन मेंस में आया था 2017 में।
फिर हम लोगों ने ट्रिब्यूनल्स के बारे में देखा था, ये भी कहीं ना कहीं indian कॉन्स्टिट्यूशन, जुडिशरी, देखोगे आप कल वाले तीन टॉपिक बैक टू बैक हमारे जुडिशरी से कनेक्टेड थे और GS2 से। जो ट्रिब्यूनल्स एक तरीके से आप मान सकते हो कि वो जुडिशरी का एक मैकेनिज्म है, वो क्वासी जुडिशियल होते हैं, वो not exactly the same thing. India में बहुत सारे ट्रिब्यूनल्स की ज़रूरत होती है क्योंकि कोर्ट के बाद बहुत सारा वर्कलोड होता है। तो संविधान में हमारे पास दो आर्टिकल हैं, 323 A and 323B। ए में हम लोग बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स की, जो कि सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाए जाते हैं पब्लिक सर्वेंट्स के लिए। 323B में हम लोग बाकी सारे ट्रिब्यूनल्स की बात करते हैं, जैसे taxation, foreign exchange, industrial labour, land reform, ceiling on urban property, election to the parliament and state legislature, food stuff, rent and tenancy etcetera. Other than this एक इंपॉर्टेंट चीज़ है आर्टिकल नंबर 262, जहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि इंटर स्टेट रिवर्स के कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह को लेकर के। तो इंडिया में अलग अलग तरह के ट्रिब्यूनल्स होते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन में हमारे पास सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल होता है, जॉइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल होता है, फिर हमारे पास इनकम टैक्स का होता है, NGT होता है, सिक्योरिटीज़ का अपीलेट होता है, कॉम्पिटिशन अपीलेट ट्रिब्यूनल भी होता है। NGT में हम लोगों ने कल बात की थी, ये 1995 में एक्ट आया था, लेकिन 2010 में हम लोगों ने NGT को फॉर्म किया था एज ए स्टैट्यूटरी बॉडी। इस इंडिया के अलावा ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड, इन दो कंट्रीज़ के पास भी इस तरह का एक ट्रिब्यूनल है जो एनवायरनमेंट स्पेसिफिक इश्यूज़ को हैंडल करता है। Then after this we talked about the difference between court of law and the tribunal, ये आपको याद करना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। Then yesterday we talked about GS2 का social issues, women, abortion laws को लेकर। 1860 का जो हमारा IPC है वहाँ पर प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना अपने आप में एक क्रिमिनल क्राइम माना गया था। 1971 में हमारे पास एक एक्ट आया था मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, उसमें कुछ लिमिटेशंस थी। एक तो अनमेरिड वुमेन के लिए अलाउ नहीं था एंड 20 वीक्स तक की लिमिटेशन थी। और फिर उसके बाद हम लोगों ने 2021 में हमारे 1971 वाले एक्ट में चेंजेस किए, हम लोगों ने अलाउ कर दिया था 20 से 24 वीक तक का, और उसके अलावा जो अनमेरिड वुमेन होती है उनको भी अलाउ कर दिया गया था। Then पहले एक डॉक्टर के एडवाइस पे होता था, अगर 24 वीक्स के बियॉन्ड भी जाना होगा किसी को अपना अबॉर्शन करवाना हो तो उसमें दो डॉक्टर्स की एडवाइस लगेगी। और बेसिकली, सॉरी गलती से बोल दिया मैंने, 24 वीक्स के फर्दर बियॉन्ड में मेडिकल बोर्ड से परमिशन लेनी पड़ती है, 20 से 24 वीक तक होगा तो दो डॉक्टर्स की परमिशन लेनी पड़ेगी। एंड इसमें बहुत सारे फ़ायदे हुए थे। एक तो जो अनमेरिड वुमेन होती है उनको भी एक राइट मिल गया था, और इसमें प्रॉब्लम तब भी ये होती है कहीं ना कहीं एथिकल डिबेट्स आते हैं। एक तो कि वुमेन की लाइफ को प्रोटेक्ट करना है या फिर जो फीटस होता है उसके लाइफ को प्रोटेक्ट करना है, तो ये एक एथिकल डायलेमा भी क्रिएट करता है। We talked about all this topics and सारे के सारे यूजफुल हैं, सारे के सारे प्रीलिम्स और मेंस दोनों जगह पर पूछे जाते हैं अक्सर। एक बड़ा ही अमेजिंग एडिटोरियल है, इसे कवर करते हैं। इसको लिखा है फुरकान कमर ने। फुरकान कमर हमारा जो प्लानिंग कमीशन था उसके एक फॉर्मर एडवाइज़र रह चुके हैं और राइट now ये जामिया मिलिया इस्लामिया में एक प्रोफेसर हैं। Let us try to understand. उन्होंने कहा है, इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे ऑटोनॉमी की और हायर एजुकेशन की। तो पॉइंट ये था कि QS world university की रैंकिंग्स आई थी, टाइम्स हायर एजुकेशन की रैंकिंग्स आई थी एंड इसके अलावा academic rankings of world universities की। ये तीन तरह की रैंकिंग्स देखने को मिली थी रिसेंटली। इन तीनों तरह की रैंकिंग्स में इंडिया की जो यूनिवर्सिटीज़ है ना, उनकी रैंकिंग बहुत ही नीचे रही है। तो इस पूरे एडिटोरियल में उन्होंने बताया था कि इंडिया की जो रैंकिंग्स है वो नीचे क्यों है, उनका क्या कारण रहा है। उसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट उन्होंने कारण नोटिफाई किया हुआ है ऑटोनॉमी।
जितनी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ अच्छी रैंक में है ना वर्ल्ड वाइड दूसरे देशों की, उसका उनमें कारण ये था कि वो ऑटोनमस हैं बहुत हद तक। तो अब इसको समझने की कोशिश करते हैं कि इंडिया की कोई भी इंस्टीट्यूशंस टॉप 100 यूनिवर्सिटीज़ में अवेलेबल ही नहीं है कहीं पर भी। और उसका कारण ये है कि वो जो यूनिवर्सिटीज़ टॉप में हैं उनके पास फंड्स बहुत अच्छे हैं, उसके कारण उनकी एकेडमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल ऑटोनॉमी बहुत ही स्ट्रांग है। तो ऑटोनॉमी से एक ऑटोनॉमी आप कह सकते हो कि उनको एक्सेलेंस अटेन करने में हेल्प करती है, सपोर्ट करती है और उनके लिए नेसेसिटी भी है उनकी। अगर हम बात करते हैं जिस यूनिवर्सिटीज़ के पास अच्छी डिग्री ऑफ ऑटोनॉमी होती है, तो मोर देन that उनके कॉलेजेस, उनके स्कूल्स यूनिवर्सिटी विद इन university का कॉन्सेप्ट लेके चल रहे होते हैं और वो आसपास के सभी रेल्म्स में बेस्ट परफॉर्म कर रहे होते हैं। फिर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए थे यहाँ पर, different different those we try to understand world rankings and India करके। 2023 का एक एडिशन आया था QS world ranking का, उसमें 3 जो इंडिया की हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस है ना वो टॉप 200 में थे, सिर्फ 3। Now this 3 is not at all an achievable thing, मतलब 100 में 3। और हमारी जो एज पर the democracy, हम लोग यहाँ पर वर्ल्ड में हमारी जो पूरी की पूरी डेमोक्रेसी है, we are the most democratic nation world wide, सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेंस इंडिया की डेमोक्रेसी की ही है। तो जब QS की वर्ल्ड रैंकिंग में इतनी कम रैंकिंग्स है, उसके बाद टाइम्स हायर एजुकेशन की रैंकिंग्स भी आती है, वहाँ पर एक indian इंस्टीट्यूशन है जो टॉप 400 में था। सिमिलर सा देखने को मिला था academic ranking of world universities में भी, उसमें भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ का कोई खास वैल्यूज़ नहीं थी, IITs की, NITs की। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ बेटर फंडेड ही होती हैं वो, उनमें सेल्फ गवर्नेंस अच्छा होता है, वहाँ पर ऑटोनॉमी अच्छी होती है, वो UGC की तरह रेगुलेटरी परव्यू में नहीं रहते मोस्ट ऑफ the time. जो भी बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ रही हैं ना इंडिया की इससे पहले भी, तो उसमें प्रॉब्लम सिर्फ फंडिंग की एक कह सकते हैं। जैसे हमारा टॉपिक एक्चुअल में ऑटोनॉमी की बात कर रहा है, ऑटोनॉमी का नंबर मतलब सिर्फ और सिर्फ फंडिंग से नहीं होता है, गवर्नेंस कैसी है, एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, रेगुलेशन कैसा है, प्लस इन सब का बेस बन जाता है फिर फंड। बहुत सारे केसेस में इनको माइक्रो मैनेज किया जाता है रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ के द्वारा। तो माइक्रो मैनेजमेंट जो होता है ना, स्टूडेंट एडमिशन का, फैकल्टी रिक्रूटमेंट का, कोर्स कंटेंट का, प्रोग्राम की डिलीवरी का, ये सब चीज़ें उनको एक्सेलेंट बनाती हैं। तो most of them have become so comfortable with the practice कि वो रेयरली असर्ट करते हैं अपनी ऑटोनॉमी को आज के टाइम में। अब यहाँ पर ऑटोनॉमी बहुत ही प्राइम है, if you can understand. जो बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं वर्ल्ड की, वो कॉन्टीन्यूसली सेंसिटाइज रहती हैं अपनी इंपॉर्टेंस ऑफ ऑटोनॉमी को लेकर। एंड जो जैसे जो यूरोपियन यूनिवर्सिटी का एक एसोसिएशन है ना, उसमें यूनिवर्सिटी ऑटोनॉमी एक टूल की तरह इस्तेमाल किया जाता है। It's like a tool there. वो ऑटोनॉमी के चार कुछ एरियाज के ऊपर फोकस करते हैं, जैसे एक तो organisational, financial, staffing and academic.
तो ये सिर्फ पॉलिसी प्लानर्स में नहीं है इंडिया में ये आइडिया जो है, बट जो बहुत ही ऑब्वियस सी चीज़ है ये कि इंडिया के हायर एजुकेशन के अंदर ऑटोनॉमी का होना बहुत इंपॉर्टेंट है अभी। तो जितने ज़्यादा कमीशंस हैं, जितनी कमिटीज़ आई हैं, जैसे कि हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आया था 2020 में, अगेन मैं एक बार रिमाइंड कर देता हूँ, मैंने पिछली वीडियो में बताया था इंडिया में 2020 में तीन चीज़ें आई थी मेजर मेजर। एक तो हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आया था, एक हमारा एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट रिलीज़ किया गया था, और तीसरा इंपॉर्टेंट था आत्मनिर्भर भारत का पूरा का पूरा पैकेज। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में कमीशंस में, कमिटीज़ में हर जगह पर बात की गई थी, हाईलाइट किया गया था यूनिवर्सिटीज़ की ऑटोनॉमी को। नई एजुकेशन पॉलिसी कंप्लीटली इस चीज़ को सपोर्ट करती है। हमारे एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी बहुत एसेंशियल है कि हम इनको मल्टी डिसिप्लिनरी बनाएं, ताकि टीचर और जो इंस्टीट्यूशनल जो ऑटोनॉमी रहे, ये क्रिएटिविटी और इनोवेशन को और प्रमोट करें। अब जो पॉलिसी है ना, इसमें ऑटोनॉमी की कमी जो है ये मेजर प्रॉब्लम बन चुका है। हमारी जो पूरा का पूरा जो मैं कहता हूँ फ्रेमवर्क जो हमारा होगा, जो हमारा स्ट्रक्चर है, वो बहुत हद तक डिपेंडेंट है फंड्स के ऊपर, डिपेंडेंट है रेगुलेशंस के ऊपर। तो ये आर्ग्यू ये होता है, आर्ग्यूमेंट ये आता है कि they are light but tight regulatory frameworks, और अभी इंसिस्ट किया जा रहा है कि नया रेगुलेटरी रेजीम होना चाहिए ताकि कल्चर ऑफ एम्पावरमेंट, एम्पावरमेंट मतलब सशक्तिकरण हो इन चीज़ों का। अगर हम एक एक्रेडिटेशन के रॉबस्ट सिस्टम के ऊपर रिलाई करते हैं ना, तो सारे के सारे जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं ना, ये इनमें फुल एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी आ जाएगी। तो इनका एक्रेडिटेशन और स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है हमें। एक एक्सेलेंट एक्सपोजिशन होना चाहिए हमारे एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी का। तो कौन कन्विंस कर सकता है एकेडमिक ब्यूरोक्रेसी को बेटर देन जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी थी। जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी में सबका सपोर्ट था, उसे पब्लिक के लिए ओपन किया गया था, उसमें से ऑप्शंस लिए गए थे, लोगों के ओपिनियंस, पर्सपेक्टिव्स पूछे गए थे। सैडली बहुत ही सेलेक्टिव एग्जीक्यूशन हुआ है उस पॉलिसी का, बेस्ड ऑन कुछ कन्वीनियंट इंटरप्रिटेशन थी उस टेक्स्ट की, जिसके कारण थोड़ा सा हमारा हायर एजुकेशन एक अलग डायरेक्शन में जा रहा है। जो इंडिया में यूनिवर्सिटीज़ है ना, वो अपनी ऑटोनॉमी राइट now तो लूज़ कर रही हैं। तो 2 साल का अप्रूवल का जो अनाउंसमेंट हुआ था, जिसमें हम लोग नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को धीरे धीरे इंप्लीमेंट करेंगे, तो उसमें हमारी ऑटोनॉमी देखा जाए तो पहले से थोड़ी सी कम ही है। हमारे जो हायर लर्निंग सेंटर्स हैं, जैसे एंशिएंट इंडिया की बात करते थे, उनके पास भी ऑटोनॉमी ज़्यादा हुआ करती थी in comparison to what it is today. Even जो वर्ल्ड की मेजर यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितनी उनकी ऑटोनॉमी आज है ना, उससे ज़्यादा हमारे एंशिएंट जो इंस्टीट्यूशंस थे, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, उनकी ज़्यादा ऑटोनॉमी हुआ करती थी। तो अगर हम लोग फोर्स करेंगे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को कि वो सब यूनिफॉर्म स्टैंडर्डाइज रूल्स और रेगुलेशंस फॉर्म करें, तो कहीं ना कहीं ये हमारे जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के प्रोविजंस हैं उसके अगेंस्ट जाना स्टार्ट हो जाएगा। तो माइक्रो मैनेजमेंट कर सकते हैं हम किस चीज़ का, स्टूडेंट्स का, एडमिशन का, फैकल्टी का, रिक्रूटमेंट का, course content, program delivery, administration का। ये अपने आप में हमारे एजुकेशन को एक्सेलेंस से और बियॉन्ड लेके चला जाएगा।
तो टॉपिक बहुत छोटा सा था ये, इसमें इंपॉर्टेंट ये था autonomy of the universities. You can mention this thing, अगर आपको कभी एजुकेशन का कोई टॉपिक आता है एग्जाम में, you can properly mention कि हमारी जो रैंकिंग्स है वो QS world ranking में, टाइम्स हायर एजुकेशन में, academic ranking of world universities में बहुत लो है। उसका एक मेजर कारण है हमारी यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर रेगुलेशन बहुत ज़्यादा है। आप कह सकते हो red tapism is the keyword यहाँ पर, ये बहुत ज़्यादा होता है। तो if we give them more governance, हमारे प्रोग्राम डिलीवरी, हमारा फैकल्टी रिक्रूटमेंट में यूनिवर्सिटी को पावर दी जाए कि ठीक है, take up the charge, go into research, experiment करो, then there is a very high possibilities कि हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग्स है वो इंप्रूव हो जाएंगी world wide. This was a small topic, I think very interesting. Autonomy, एक आपको तो एग्जाम में एक लाइन में लिखना होगा कि इशू क्या है हमारे हायर एजुकेशन में, तो आप सिंपल लिख दोगे। अगेन जो दूसरा चैनल था मैं उस पर बार बार रिपीट करता था, हेल्थ के मामले में UPSC is more concern about the primary health, अगर आप एग्जाम में देखोगे। But when it comes to education, यहाँ पर प्राइमरी एजुकेशन की बात यूपीएससी करता है, लेकिन इतनी नहीं करता जितनी हायर एजुकेशन की बात करता है। तो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये ध्यान रखना है, एजुकेशन में UPSC is more focused on higher education, health में UPSC is more focused on primary health. ऐसा नहीं कि सेकेंडरी हेल्थ को बिल्कुल इग्नोर कर रखा है, नहीं नहीं, वो भी है, बट मेजरली फोकस उस पर प्राइमरी पे है। वैसे ही एजुकेशन में ऐसा नहीं यूपीएससी ने प्राइमरी एजुकेशन को बिल्कुल इग्नोर किया हुआ है, नो, बट मोस्टली फोकस कहाँ पर है, हायर एजुकेशन पे। So this was about this editorial. We have this very small topic, record seizure of cash, liquor in the poll bound Himachal, Gujarat Election Commission ने। तो इलेक्शन तो चलते ही रहते हैं भारत के अंदर। अच्छा, एक और अपडेट है इसके साथ में, रिसेंटली हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ना, उन्होंने कहा था कि उन्होंने अच्छे से सोचा है वन नेशन वन इलेक्शन के बारे में, and election commission is ready to execute this. बाकी उन्होंने कहा कि हम गवर्नमेंट के पास प्रपोजल डाला हुआ है, government has to take the final step, क्योंकि इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा, तो पार्लियामेंट में कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे, मतलब बिल वगैरह में, लेजिस्लेशंस में। बट इलेक्शन कमीशन के जो चीफ हैं उन्होंने कहा है कि we are ready to take this step. अभी जो हमारा टॉपिक है इसमें एक्चुअली बात की जा रही है कि अभी हिमाचल में और गुजरात में इलेक्शंस वगैरह होने वाले हैं, असेंबली इलेक्शंस, तो कुछ जगह पर कैश वगैरह, शराब वगैरह पकड़ी गई थी। इस टॉपिक में कहीं ना कहीं हमारा जो पॉइंट है वो बनता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का, GS2 Indian constitution election commission. ये छोटा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया है, please ignore this. Model code of conduct का मतलब होता है सेट ऑफ गाइडलाइंस। तो इलेक्शन कमीशन क्या करता है, पॉलिटिकल पार्टीज को थोड़ा रेगुलेट करता है। क्यों? क्योंकि इलेक्शन कमीशन के लिए एक बड़ा ही मेजर जो कीवर्ड है वो यूज़ किया जाता है, वो है ensure free and fair election. तो हमारे संविधान में कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जो आर्टिकल 324 है ना, इससे इलेक्शन कमीशन को पता पावर मिलती है कि पार्लियामेंट के और स्टेट के जो इलेक्शन है उनको वो रेगुलेट करेगा, सुपरवाइज करेगा। तो एक सेट ऑफ गाइडलाइंस होती है, ठीक है, आप इस तरीके से कैंपेनिंग करो, ऐसे अपनी पार्टी का प्रचार करो, ऐसे अपना मैनिफेस्टो निकालो, लोगों से कॉन्टैक्ट करो, उन्हें बताओ कि जब आप सरकार में आओगे तो आप लोगों के लिए क्या बेहतर करना चाहोगे। इसी को लेकर के इलेक्शन कमीशन ने एक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बनाया है। कंडक्ट मतलब कैसे बर्ताव किया जाएगा आपका, उसको लेकर के एक कोड बनाया हुआ है। तो ये operation from the date that election schedule is announced till date the results are announced, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। दूसरी चीज़, ये लॉ के द्वारा एनफोर्सिबल नहीं है।
लेकिन कुछ ऐसे प्रोविजंस हमारे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के जिनको वाया IPC या फिर CRPC के थ्रू इंप्लीमेंट किया जा सकता है, कुछ चीज़ें हैं, बट ओवरऑल हमारा जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है वो इम्प्लीमेंटेबल, मतलब इस तरीके से एनफोर्सेबल नहीं है। पहली बार इसका इस्तेमाल किया गया था 1960 में, बहुत सालों पहले, केरला के कुछ स्टेट असेंबली इलेक्शंस में। फिर इसको फर्दर और इवॉल्व करा करके हम लोगों ने फर्स्ट टाइम हमारे जो 1971 में इलेक्शंस हुए थे उसमें किया, और बाद में फिर ये चेंज होता जा रहा है, उसमें सेट ऑफ गाइडलाइंस उनको समय समय के साथ अपडेट करते रहते हैं। अब ये शराब वराब कैश वैश डिस्ट्रीब्यूट करना वोट गेन करने के लिए ये अलाउ नहीं होता, ये भी हमारे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में ही आता है। तो इसलिए ये टॉपिक में मैंने इसमें मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आपको समझाने की कोशिश की है। देखो आप टॉपिक पढ़ लेते हो ना, उसमें समझने की कोशिश किया करो कि यूपीएससी से क्या निकलवाना चाहेगा। So this was a small topic but very important one. दो बातें याद रखना, कब से कब तक होता है और ये नॉन एनफोर्सेबल होता है। अब जो हमारे पास टॉपिक है वो है ED freezes bitcoins worth ₹22.82 crore in the e nuggets app case. इस टॉपिक में और एक और साथ में भी है, Yellen pushes for global cooperation on the regulation of crypto currency. दोनों टॉपिक में एक्चुअली बिटकॉइंस की क्रिप्टो करेंसी और ED के बारे में बात की गई है। तो ED का जो टॉपिक है, ED basically Indian economy की तरफ देखते हैं अगर हम लोग GS3 में, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आता है, बट सिंस ये एक अपने आप में एक बॉडी है स्टैट्यूटरी, तो ये GS2 में भी आ सकता है। हम लोग इस टॉपिक में जनरली बिटकॉइंस, क्रिप्टो करेंसी और ED तीन टॉपिक को कवर करेंगे। पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेते हैं। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को लेकर के 2020 में क्वेश्चन आया था, बिल्कुल रिसेंट में देखो। It is a public ledger that everyone can inspect but with no single user controls. The structure and the design of blockchain is such that all the data in it are about cryptocurrency only. Applications that depend on the basic features of blockchain can be developed without anybody's permission. तीनों में से कौन सा करेक्ट है? 1 only, 1 and 2 only, 2 only, 1 and 3 only. Please try to answer this question. ये बिल्कुल रिसेंट का क्वेश्चन है। Then एक और क्वेश्चन आया था with reference to bitcoins. Sometimes seen in the news, which of the following statement is or are correct. तो पहला था bitcoins are tracked by the central bank of the countries. Anyone with the bitcoin address can send and receive bitcoins from anyone else with a bitcoin address. Okay. Online payments can be sent without either side knowing the identity of the other. Which of the above are correct using the code? 1 and 2 only, 2 and 3 only, 3 only, 1, 2 and 3 only. Please try to answer these questions, it's very important. Now let us try to understand कि ED क्या होता है। What is the Directorate of Enforcement? Directorate of Enforcement एक मल्टीडिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम होता है मनी लॉन्ड्रिंग के ऑफेंसेस को चेक करना, प्लस में फॉरेन एक्सचेंज लॉज का अगर कोई वायलेशन करता है तो। कहाँ पर है ये? डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर आता है, अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। देखो मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या होता है? लॉन्ड्री वर्ड पता है, कपड़े सफाई कर, कपड़े धोते हैं मशीन के अंदर लॉन्ड्री। वैसे ही जो ब्लैक मनी को वॉश करके और वाइट मनी में कन्वर्ट कर देता है, तो काले धन को सफ़ेद धन में कन्वर्ट कर देता है, उसको बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। तो इंडिया की तरफ से जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है ना, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉज को फॉलो करके ये हमारा प्रीमियर फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है। आजकल ना ये न्यूज़ में बहुत चल रहा है। एक तो वो एक्ट्रेस है जैकलिन फर्नांडिस को लेकर, एक ये कॉनमैन सुकेश समथिंग नाम आ रहा है, एंड महाराष्ट्र के इलेक्शंस में बहुत नाम आ रहा था। फिर रिसेंटली झारखंड में जो उनके CM है उनके साथ नाम आ रहा था, एंड दिल्ली में जो एक्साइज पॉलिसी को लेकर के आ रहा था ED का। So you see ED is being mentioned in news multiple times, पर आपके एग्जाम में आपको सिर्फ ED पर फोकस नहीं करना होगा। यहाँ पर हमारे पास आज का टॉपिक ED है, but you also need to make sure कि बाकी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज क्या क्या होती हैं। तो ED हमारे उसमें भी आता है, GS3 के इंटरनल सिक्योरिटी वाले टॉपिक में भी फॉल करता है। तो ED का जेनेसिस कैसे था ये आपको एग्जाम में पूछेंगे नहीं, but just try to listen to this कि 1956 में एक एनफोर्समेंट यूनिट को बनाया गया था under department of economic affairs, and इसके हेडक्वार्टर दिल्ली में थे। तो 1957 में इसको रीनेम करके एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट बना दिया गया था। 1960 में एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जो था वो ट्रांसफर कर दिया गया था from department of economic to department of revenue. फिर 1947 में फेरा आया था हमारे पास, जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट का था, इसको रिपील करके इसको रिप्लेस किया गया था फेरा के साथ। सॉरी, 1947 वाले को 73 से रिप्लेस किया गया था। फिर 1991 में हमारे पास इकोनॉमिक जो हमारा इकोनॉमिक चेंजेस आए थे, हम लोगों ने LPG policy लेके आए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन का, तो इसको फिर से रिप्लेस किया गया था। फिर हमने इसको बनाया था FEMA 1999, foreign exchange management act. ध्यान रहे, हम लोगों ने ऊपर बात की थी कि जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट होता है ना, ये मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ फॉरेन एक्सचेंज लॉज पर भी काम करता है, और हमारा फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट जो ये एक्चुअल में फॉरेन एक्सचेंज की चीज़ों को हैंडल करता है। फिर international anti money laundering regime भी आ जाता है, फिर हमारे पास prevention of money laundering act आता है। ये सब के सब ED के साथ ही इंटरेस्ट कर दिए गए थे। ED का स्ट्रक्चर क्या होता है, हिरार्की क्या होती है? न्यू दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर है, जिसको इसमें डायरेक्टर होते हैं, 5 रीजनल ऑफिसेज हैं, 10 जोनल ऑफिसेज हैं। रिक्रूटमेंट की बात करते हैं तो डायरेक्टली किया जाता है ना, यानी कि दूसरी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी से ऑफिसर्स को निकाल करके और ED में ऐड कर दिया जाता है। जैसे कि IRS जो UPSC से सेलेक्ट होते हैं, IPS, IAS, ये सब के सब UPSC का एग्जाम देकर सेलेक्ट होते हैं। तो जाहिर सी बात है कि आपको ED के बारे में पता ही होना चाहिए। उसके अलावा income tax officer, excise officer, custom officer and police. अभी income tax, excise officer, custom, ये सारे के सारे ssc का एग्जाम से निकलते हैं, ठीक है। वो ग्रेड B का एग्जाम होता है, ग्रेड B की जॉब होती है वो। टेन्योर का मतलब नवंबर 2021 में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने 2 ऑर्डिनेंस निकाले थे। अब ऑर्डिनेंस क्या होते हैं, मैंने 2 दिन पहले आप लोगों को एक्सप्लेन किया था, जहाँ पर हमने प्रेसिडेंट को और गवर्नर को कंपेयर किया था। एक चीज़ रिपीट कर देता हूँ, प्रेसिडेंट जब ऑर्डिनेंस पास करता है तो उसका आर्टिकल नंबर होता है 123, इसी याद रखना। गवर्नर जब ऑर्डिनेंस को पास करता है तो आर्टिकल नंबर हो जाता है 213। ऑर्डिनेंस मतलब टेम्परेरी लॉ।
तो हुआ ये था कि जो टेन्योर था इनके डायरेक्टर का, है ना, CBI का प्लस में अपना ED का, उसको इंक्रीज़ करके 5 साल तक कर दिया गया था। अब इंपॉर्टेंट ये है, एक Delhi special police establishment act है और एक सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक्ट भी है, इनको अमेंड किया गया था। इसमें क्या था कि गवर्नमेंट ने अपने पास एक पावर रख ली थी ना, to keep 2 chiefs in their post for 1 year and after they have completed their 2 year terms. Chief जो है ना सेंट्रल एजेंसीज के, इनके पास एक फिक्स्ड 2 साल का टेन्योर है, but they can be given 3 year का एनुअल एक्सटेंशन। ये चेंजेस किए गए थे, हालांकि उसके बियॉन्ड का कोई फर्दर एक्सटेंशन देने की बात नहीं की गई थी। अब जरा हम उनके फंक्शंस देख लेते हैं। ED के फंक्शंस क्या होते हैं। स्टैट्यूटरी फंक्शन, स्टैट्यूटरी मतलब ये किसी एक्ट में मेंशन है। एक है conservation of foreign exchange and prevention of smuggling activities. अब स्मगलिंग भी आपको पता चल गया होगा। स्मगलिंग, ये देखो money laundering, smuggling, foreign exchange वगैरह, 3-4 चीज़ें आती हैं। फिर फेमा का एक्ट है हमारे पास, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट का, वो भी एक सिविल लॉ ही है। उसमें भी इंडिया ये चेक करता है कि दूसरी कंट्री के साथ हमारा जो पैसों का लेन देन होता है, डॉलर से रुपी में, रुपी से डॉलर में, उसमें जो लोग फिरौती का काम करते हैं और जो मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, ये सारी चीज़ें करते हैं, उनको ऊपर इन्वेस्टिगेशन करना, मतलब इनकी जिम्मेदारी होती है कि किसी भी तरह के लॉज एंड रेगुलेशन का वायलेशन तो नहीं हो रहा है, अगर ज़रूरत पड़ती है तो पेनल्टीज़ भी लगा देते हैं। Then हमारे पास prevention of money laundering act है 2002 का, एंड इसके लिए हमारे पास रिकमेंडेशन आती है FATF से। FATF क्या करता है, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर ना मनी लॉन्ड्रिंग को चेक करता है। फिर आता है हमारे पास एक फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट, है ना, इसमें जो नंबर ऑफ केसेस थे वो कुछ समय से देख रहे थे हम लोग, इंक्रीज होते जा रहे थे, तो उस चीज़ को भी ED को इंटरेस्ट कर दिया गया था। अब ED function कैसे करता है PMLA के अंदर, यानी कि prevention of money laundering act के अंदर। इनका काम होता है सर्च करना, प्रॉपर्टी पे सर्च लगाएंगे, रेड वगैरह डालना, सीजर कर लेना, अटैच कर लेना, है ना, और ये सब इनके एक्ट में मैंशन होता है। फिर एक सेक्शन 50 होता है, उसमें वो डायरेक्टली सर्च कर सकता है बिना किसी इंसान को सवाल जवाब किए, तो इनकी पावर ज़्यादा होती है। इसलिए आप लोग देखोगे न्यूज़ में आजकल कितनी जगह पर ED का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इनके लिए ज़रूरी नहीं है कि समन करना उस पर्सन को पहले। समन मतलब होता है किसी को ऑफिशियल नोटिस देख के बुलाना। जैसे कोर्ट में जब हाजिरी लगानी होती है तो कोर्ट का समन आता है कि कोर्ट की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस आएगा। तो किसी को सर्च करना हो, सीज करना हो प्रॉपर्टी को, तो ED को ना किसी पर्सन को क्वेश्चन करने की ज़रूरत भी नहीं है, ना उसको बुलाने की ज़रूरत, सीधा अटैक कर सकते हैं वो। अब अटैक से मेरा मतलब है सर्च करना, रेड करने से। अगर किसी पर्सन को अरेस्ट करते हैं तो ED को 7 दिन, 60 डेज, 2 महीने का समय मिलता है उसके अगेंस्ट चार्जशीट फाइल करने का। एंड जो पनिशमेंट हो सकती है वो 7 साल से ऊपर नहीं जा सकती अंडर PMLA। तो PMLA तो अलग टॉपिक हो जाएगा पूरे डिटेल में। अब जुरिस्डिक्शन की अगर बात करते हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के, तो जो हमारा फेमा और PMLA है, यानी कि prevention of money laundering act और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट जो है, ये पूरे के पूरे इंडिया पर अप्लाई हो सकते हैं। तो यानी कि ED का काम क्या हो गया, पूरे के पूरे इंडिया पर हो गया। बट कहीं ना कहीं इस चीज़ को ही हम लोग क्रिटिसाइज़ भी करेंगे आगे, देखना आगे वाले टॉपिक में हम लोग करेंगे। तो जो भी केसेस होंगे ये सारे के सारे सिविल कोर्ट्स में जाते हैं ना, और PMLA के जो केसेस होते हैं ये जाएंगे सारे के सारे क्रिमिनल कोर्ट्स में। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ये शायद प्रीलिम्स में आपसे दोबारा पूछ सकते हैं कभी कि हमारे जो फेमा फॉरेन एक्सचेंज के जो केसेस होंगे कहाँ पर जाएंगे, सिविल कोर्ट में, और प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस कहाँ जाएंगे, क्रिमिनल कोर्ट में। एजेंसी के पास जुरिस्डिक्शन होती है ओवर वन पर्सन और एनी अदर लीगल एंटिटी जो क्राइम करता है। ED can not take action suo motu.
एक किसी इंसान को कंप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है, किसी दूसरी एजेंसी को या फिर पुलिस को पहले, उसके बाद ही इन्वेस्टिगेशन कर सकती है ईडी। तो ईडी का काम क्या है एक्चुअल में? सर्च करना, इन्वेस्टिगेशन करना। तो आपको ये नहीं कह सकती कि आप डायरेक्ट ईडी के पास चले गए और बोले कि हमें लग रहा है कि उस पर्सन ने ना फॉरेन एक्सचेंज का जो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह किया है। नो नो, ईडी एक तरीके से सेकंड लेवल पर होता है, तो आपको पहले पुलिस के पास जाना पड़ेगा, पुलिस की तरफ से आगे फर्दर रिक्वेस्ट जाती है ईडी को। तो ये कुछ चीज़ें छोटी छोटी हैं, इनको समझना ज़रूरी है हमारे लिए। Then why is the ED being criticise lately? कुछ समय में देखने को मिल रहा है कि ईडी को क्रिटिसाइज बहुत किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ एलिगेशन वगैरह के ऊपर बात की थी कि मिसयूज़ किया जा रहा है prevention of money laundering act का गवर्नमेंट के द्वारा। तो कभी ना कहीं उनको कुछ ऑर्डिनरी क्राइम्स के लिए भी ईडी का इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना, छोटे मोटे क्राइम होगा लेकिन उसके लिए मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट के अगेंस्ट उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। और इसके अलावा बहुत सारे ऑफेंसेज ऐसे होते हैं जो कि they are extremely over broad, है ना। सेवरल केसेस के अंदर कोई रिलेशन भी नहीं होता नारकोटिक्स वगैरह का, ऑर्गेनाइज क्राइम का, लेकिन फिर भी ईडी को खींच लिया जाता है। ट्रांसपेरेंसी, क्लैरिटी की कमी होती है। जो इन्फोर्समेंट केस ECIR की एक बेसिकली FIR के जैसा ही होता है, इसको ना इंटरनल डॉक्यूमेंट बोलते हैं। ये is not given to the accused, accused मतलब इसके ऊपर दोष लगाया जाता है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन की रिपोर्ट होती है। तो ईडी अपने आप को एक एक्सेप्शन कंसिडर करके चलता है, क्योंकि जो उनके सिद्धांत है, जो उनकी प्रैक्टिसेस होती हैं, उन चीज़ को मान करके, तो खास करके ECIR को लेकर के। फिर बहुत सारा क्लैरिटी की भी कमी होती है कि ईडी का सिलेक्शन वगैरह कैसे होता है, है ना, कौन से केस को सेलेक्ट करेंगे, कैसे इन्वेस्टिगेट करते हैं, चीज़ को लेकर प्रॉपर चीज़ नहीं है। इन्वेस्टिगेशन जो होता है ईडी के द्वारा, उसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं, खास करके इंडिविजुअल की लिबर्टी को लेकर के। क्योंकि अब देखो ना, इसमें कौन कर रहा है सारे काम, सर्च वगैरह का, सीजर का, हम लोगों ने ऊपर बात की थी ना, सारे के सारे ऑफिशियल्स होते हैं, IRS के, IPS के, IAS वगैरह के। रिसेंट में कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज भी थी ना regarding the prevention of money laundering act को और power and efficiency of ED को लेकर के। तो ये जो एक्ट हमारा 2002 में बनाया गया था ना, इसमें बहुत सारे चेंजेस भी आए थे टाइम टू टाइम पर। हालांकि जब इसके अमेंडमेंट्स की बात करते हैं ना, तो बहुत सारे पिटिशंस भी फाइल किए गए थे कि ना इसके पास बहुत सारी ब्लैंकेट पावर्स हैं ईडी को, यूजिंग this act, search करना, सीज करना, इन्वेस्टिगेट करना, एसेट्स को अटैच कर देना। फिर कुछ रिसेंट हियरिंग्स भी थी सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने कहा था कि PMLA की जो कॉन्स्टिट्यूशन वैलिडिटी है ना, उसमें उन्होंने ईडी की पावर की इंक्वायरी भी की थी, किस तरीके से लोगों को अरेस्ट करते हैं, कैसे प्रॉपर्टी को अटैच कर लेते हैं। तो उन्होंने कहा था कि इनका जो सेक्शन 5 है ना, इसमें बैलेंस करना है आपको सारी की सारी चीज़ों को, है ना, इंश्योर करना है कि क्राइम जो है ना उसको मैनर, जो प्रॉपर से मैनर दिया गया है ना PMLA act में 2002 में, उसी से करना है आपको। फिर ईडी की अथॉरिटीज़ ने कुछ आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट किया था, उसको भी सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया था। एंड फिर कन्विक्शन रेट जो हम देखते हैं, कन्विक्शन का मतलब होता है जब ईडी ने कुछ चार्जशीट वगैरह फाइल की, फिर कोर्ट में उनका मुकदमा चला, ट्रायल चला, फिर फाइनल कोर्ट ने अपना वर्डिक्ट दिया कि ठीक है इसको हम कन्विक्ट करते हैं, यानी कि दोषी करार करते हैं, तो उस चीज़ में कन्विक्शन का रेट बहुत कम है। तो जो डेटा दिया गया था गवर्नमेंट के द्वारा पार्लियामेंट में, there were 0 convictions between 2005 से 2013-14 तक, यानी कि और 2014-15 से 21-22 तक 888 केसेस आए थे ईडी के पास, उसमें से सिर्फ 23 थे जो अंडर कन्विक्शन थे। तो अभी तो 10% भी नहीं था मतलब देखा जाए तो। So this is the problem. And इसको कैसे हैंडल करना है हमें, इसी चीज़ को समझने की ज़रूरत है हमारे पास। तो क्या क्या रिफॉर्म ला सकते हैं हम लोग ED में? तो ये तो है कि इनके काफ़ी सारी स्ट्रिंजेंट पावर्स दी गई है कि किस तरीके से एक्यूज़ के साथ डील करेंगे। तो पॉलिटिकल मिसयूज़ हो सकता है जब किसी के पास ज़्यादा पावर होती है तो, लेकिन एक कंसेंसस होना चाहिए। कंसेंसस मतलब सहमति होनी चाहिए कि जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी है उसमें और ED के जो ऑफिसर्स हैं उनमें भी। फिर जो प्रोसेस है अपने आप में एक पनिशमेंट नहीं बनना चाहिए। तो ED की जो एक्सपेंडेड पावर्स है ना, इनको भी स्वागत करना चाहिए लोगों को। There should be greater commitment ताकि केसेस को जल्दी सॉल्व किया जाए। एक्चुअल में पावर दी इसलिए गई थी इस तरह की एजेंसीज़ को, बट इनका मिसयूज़ होता है। एंड जो भी इनके ऑपरेशंस होते हैं ना, उनके ऊपर एक निगरानी रखने की ज़रूरत है, लगातार कॉन्स्टेंट स्क्रूटनी की जानी चाहिए। उनके ऑपरेटिव पार्ट के ऊपर जो भी कमियां हैं, जो भी लैक्यूनाज वगैरह होते हैं ना, उसमें जो भी चीज़ हो सकती है, लॉ ऑफ the nature को चेंज करना है, गैप्स वगैरह होते हैं उनको फिल कर सकते हैं। तो कोई ED वाला टॉपिक ही अपने आप में आ सकता है एग्जाम में। There is a very very high chance कि एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि बैक टू बैक ED का मिसयूज़ किया जा रहा है। मतलब ED का आपको एग्जाम्पल देना पड़ेगा, लेकिन you need to understand कि इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज का मिसयूज़ जब होता है, ये चीज़ एग्जाम में पूछी जा सकती है आपसे। या फिर वो ये पूछ लेंगे कि contribution of the investigating agencies, फिर वहाँ आपको क्लोज ऐड करना पड़ेगा मिसयूज़ ऑफ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज। इस पर न्यूज़ में तो एडिटोरियल और आर्टिकल आते रहते हैं। सिंस इस टॉपिक में हम लोग बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहे थे, let us move to that part. Crypto currency क्या होता है? क्रिप्टो, जो वर्ड क्रिप्टो ही होता है ना, इसका मतलब ही होता है कि एक तरीके से उसको लेयर टू लेयर सिक्योर कर देना। तो हम लोग इसको कभी क्रिप्टो बोलते हैं। तो ये भी जो डिजिटली और वर्चुअली तरीके से जो करेंसी एग्जिस्ट करती है ना, उसका एक वर्जन होता है, उसका एक फॉर्म होता है। तो इसमें ट्रांजेक्शन को हम लोग सिक्योर करते हैं यूजिंग क्रिप्टोग्राफी। तो इनका कोई सेंट्रल इशूइंग या फिर रेगुलेटिंग अथॉरिटी नहीं होता। हमारे ऊपर जो हम लोगों ने PYQ देखा उसमें एक स्टेटमेंट था ना, लेकिन यहाँ पे आंसर मिल गया उसका कि इनका कोई सेंट्रल इशूइंग या रेगुलेटिंग अथॉरिटी नहीं होता। ये एक डीसेंट्रलाइज सिस्टम है, यानी कि कोई सेंटर है ही नहीं इसका, कोई ऑथराइज कर ही नहीं रहा इसका, है ना। तो हर ट्रांजेक्शन के ऊपर नए यूनिट्स बन जाते हैं इसमें। इसको एक नेटवर्क को बोलते हैं ब्लॉकचेन। तो ब्लॉकचेन को कीवर्ड से ही समझ लो, ब्लॉक्स होते हैं छोटे छोटे छोटे, उसके ऊपर ट्रांजेक्शन के रिकॉर्ड मेंटेन होते हैं। अच्छा ये ट्रांजेक्शन यहाँ हुई, इसका इतना डेटा, तो हर बार नए यूनिट्स बनते रहते हैं। सब कुछ डिजिटल है तो प्रॉब्लम भी नहीं होती इतनी। क्रिप्टो करेंसी के फ़ायदे क्या होते हैं? एक तो फास्ट और चीप ट्रांजेक्शन्स होती हैं, इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन, सिंस सप्लाई बहुत कम होती है ना, जैसे कि पार्शली लाइक गोल्ड के तरीके से, तो पिछले कुछ सालों में जो क्रिप्टो करेंसी के प्राइस है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं ना। तो क्रिप्टो करेंसी फ्यूचर में एक इन्वेस्टमेंट का डेस्टिनेशन बन सकता है। एंटी इन्फ्लेशनरी करेंसी होता है, देखो इसकी डिमांड बहुत हाई है करेंसी की, ठीक है ना, तो बहुत हद तक इसमें एक ग्रोइंग ट्रेजेक्ट्री देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग ग्राफ की बात करते हैं तो इसका ग्राफ जो है वो ग्रो कर रहा है इस तरीके से। फ्यूचर में इसके चांसेस और ज़्यादा होंगे। हम लोगों ने एक तो ऊपर वाला पॉइंट देखा कि इसमें इन्वेस्टमेंट और ज़्यादा आएंगे, बट एंटी इन्फ्लेशनरी भी है। अब इन्फ्लेशन मतलब क्या होता है? प्राइसेस का राइज करना, महंगाई को हम लोग इन्फ्लेशन बोलते हैं, है ना। इस सिनेरियो में लोगों की कोशिश ये रहेगी कि वो they will hold more crypto currency than spending it, है ना। अब ज़्यादा होल्ड करने से क्या होता है, डिफ्लेशनरी इफेक्ट आ जाता है।
बिटकॉइन के बारे में थोड़ा जानते हैं। बिटकॉइन क्या है? बिटकॉइन भी एक डिजिटल करेंसी ही है जिसमें इंस्टेंट पेमेंट्स हो जाती हैं। बिटकॉइन को भी हम लोग एक ओपन सोर्स प्रोटोकॉल की तरह यूज़ करते हैं, इसमें भी कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं होती। Bitcoin is a crypto currency, ये याद रखना। किसने ओरिजिन किया था नाम नहीं पता है, लेकिन लोग मानते हैं कि सतोशी नाकामोतो नाम के पर्सन थे, जापानीज थे, और 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद उन्होंने एक बिटकॉइन को डेवलप किया था। तो सेंट्रल बैंक्स के पास एक अच्छा कंट्रोल हो जाएगा इकोनॉमी का अगर वो इस तरह की जो करेंसी को यूज़ करना स्टार्ट करते हैं तो। करंट सिनेरियो क्या है? टोटल बहुत सारे क्रिप्टो करेंसी से मोर देन 17,000 हो चुके हैं और क्रिप्टो एक्सचेंज भी बहुत सारा होता है, लेकिन कोई रेगुलेशन या बैन नहीं है इनके ऊपर इंडिया में एज ऑफ now. RBI का क्या स्टैंड रहा है? आरबीआई ने पहले भी बैन, मतलब बैंक्स को बैन किया था कि आप क्रिप्टो को सपोर्ट मत करो, लेकिन आरबीआई ने अपने ऑर्डर को रिवर्स कर दिया था मार्च 2020 में। फिर तो आरबीआई रिपीटेडली बोलता जा रहा है कि there is a strong view against the crypto currencies, और गवर्नमेंट का स्टैंड ये, गवर्नमेंट इस पर काम कर रही है कानून बनाने के लिए, इसके रेगुलेशन के लिए। So they are still working on this thing and let's see how soon they come out with this kind of things. एक छोटी सी और इसमें इंफॉर्मेशन ऐड कर लेते हैं कि सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक जो था वो सेकंड कंट्री बन गया था, इससे पहले एल सल्वाडोर था जिन्होंने बिटकॉइन को एक लीगल टेंडर कंसिडर कर लिया था। This was about crypto currency, bitcoin and ED के बारे में। और ये सब देखो मैंने आपको दिखा भी दी PYQs, ऐसे ही आते हैं क्वेश्चन, इस तरह के सुन सुन के चीज़ें याद हो जाती हैं रिपीटिशन के साथ, और फिर आप क्वेश्चन पे ईजिली टिक भी कर पाते हो। Next topic we have is about National Lok Adalat. तो ये टॉपिक हमारे GS2 में पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन, जुडिशरी उसका पार्ट है। There was a PYQ on this in 2010. There were 4 statements given and we had to choose the correct one. Number 1 was Lok Adalats have the jurisdiction to settle the matters at pre-litigative stage and not those matters pending before any court. Second was Lok Adalats can deal with the matters which are civil and not criminal in nature. Third statement was every Lok Adalat consists of either serving or a retired judicial officer only and not any other person. Fourth was none of the statements given above is correct. Please try to answer this in the comment section. Let us try to understand what are Lok Adalats. ये जो टर्म लोक अदालत है इसका हिंदी में मतलब होता है पीपल्स कोर्ट, एंड ये महात्मा गांधी के प्रिंसिपल्स यानी सिद्धांतों पर ही आधारित हैं। As per the definition of the Supreme Court, ये एक ओल्ड एडजुडिकेटिंग सिस्टम है जो कि एंशिएंट इंडिया में भी हुआ करता था एंड आज की डेट में भी इसकी रिक्वायरमेंट है। This is part of ADR. ADR का मतलब होता है ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। तो ADR में और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, मीडिएशन आ गया, कंसिलिएशन हो गया। उसी तरीके से लोक अदालत भी ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का एक तरीका होता है। पहली बार ये गुजरात में 1982 में सेटअप किया गया था एक कैंप, जिसमें वॉलेंट्री और कंसिलिएटरी एजेंसी की तरह से इन्होंने अपने बहुत सारे डिसीजंस लिए थे। सिंस तब से लेकर के अभी तक it's been 40 years and now the importance and the popularity is growing with time. इसको एक स्टैट्यूटरी स्टेटस मिल गया था under the Legal Service Authorities Act 1987 में। इसके थ्रू इसकी फंक्शनिंग वगैरह को एक फ्रेमवर्क मिल गया था।
If you talk about the organisation, state या फिर डिस्ट्रिक्ट की लीगल सर्विस अथॉरिटी या फिर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की जो लीगल सर्विस कमेटी होती है वो ऑर्गेनाइज करते हैं लोक अदालत को, जब भी उनको लगता है इसकी रिक्वायरमेंट है। एवरी टाइम एक लोक अदालत is organise, उसमें कुछ नंबर ऑफ सर्विंग या रिटायर्ड जुडिशियल ऑफिसर्स होते हैं या फिर दूसरे लोग उसी पर्टिकुलर एरिया से। जनरली वहाँ पर एक जुडिशियल ऑफिसर होता है जो कि एक चेयरमैन की पोजीशन पर होता है and a lawyer and a social worker as its members. जो भी कंडक्ट होता है लोक अदालत का वो सारा का सारा किया जाता है national legal service authority NALSA के थ्रू। नालसा 1987 में लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट के अंडर सेटअप किया गया था। एक्ट 1987 का था, लेकिन सेटअप इसको 1995 में किया गया था। बेसिकली नालसा का जो एम था ना वो था कि वीकर सेक्शन जो होते हैं सोसाइटी के उनको एक लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कराना। Then 2002 में हमारा जो लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट था उसको अमेंड करके इसे परमानेंट लोक अदालत का एक स्टेटस दिया गया था। अगर हम लोग जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं तो बेसिकली दो पार्टीज़ के बीच में कोई भी डिस्प्यूट हो सकता है विद रिस्पेक्ट, जो वो डिस्प्यूट कोर्ट के सामने पेंडिंग भी हो सकता है या फिर कोई ऐसा मैटर जो कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में ही फॉल करता हो लेकिन कोर्ट के सामने अभी तक पेश ना किया गया हो। इस तरह के सारे matters they all are brought under national Lok Adalat. या फिर कोई और केस जो पेंडिंग हो लेकिन वो रेफर किया गया हो लोक अदालत को सेटलमेंट के लिए। पावर की अगर बात करते हैं, लोक अदालत के पास एक सिविल कोर्ट की पावर होती है under the civil procedure code 1908 का। फर्दर एक लोक अदालत की रिक्विजिट के ऊपर उनका अपना खुद का प्रोसीजर होता है डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने का। जो भी प्रोसीडिंग्स होती हैं ये सब की सब indian पिनल कोड के थ्रू मैनेज की जाती है। उनका मीनिंग जो होता है वो indian पिनल कोड से निकाला जाता है एंड इन सम केसेस के अंदर जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जो CRPC होता है वहाँ से भी जो भी लोक अदालत का वर्डिक्ट आता है, जो फाइनल स्टेटमेंट आता है, उसे अ डिक्री यानी कि an award of a civil court he consider किया जाएगा। तो जो भी अवार्ड्स दिए जाते हैं, यानी कि अवार्ड मतलब यहाँ पर फाइनल स्टेटमेंट या फिर वर्डिक्ट्स होते हैं, they are final and binding on all the parties to the dispute. इसको लेकर के फर्दर कोई अपील नहीं की जा सकती, there can not be any appeal. फिर बेनिफिट क्या होता है, एक तो कोई कोर्ट की फ़ीस नहीं लगती है क्योंकि, और अगर आपने ऑलरेडी कोई फ़ीस पे कर दी होती कोर्ट में और फिर वो मैटर अगर लोक अदालत में आता है then वो अमाउंट रिफंड भी हो जाती है अगर वो लोक अदालत ने इस मैटर को, डिस्प्यूट को सेटल कर दिया तो। फिर प्रोसीजर बहुत ही फ्लेक्सिबल है, कोई रिजिडिटी नहीं है एंड ट्रायल जो है वो काफ़ी स्पीडी होते हैं। ट्रायल मतलब मुकदमा, कोई स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन नहीं है, प्रोसीजर के लॉज ऐसे होंगे इस तरीके से। जो पार्टीज़ होती है डिस्प्यूट के लिए वो डायरेक्टली अपने जजेस के साथ इंटरेक्ट कर सकती हैं, उनसे काउंसलिंग भी ले सकती हैं। जो अवार्ड होता है लोक अदालत का, यानी कि जो फाइनल स्टेटमेंट होगा, जो मतलब फैसला सुनाया जाता है, वो बाइंडिंग होता है सभी पार्टीज़ के ऊपर एंड ये नॉन अपीलेबल भी होता है। तो इसके कारण क्या होता है कि जो डिस्प्यूट होता है वो फाइनली सेटल हो जाता है, पेंडिंग केसेस इंक्रीज नहीं होते। So this was a small topic about the national Lok Adalats.
Now we have this topic Tirupati's megalithic burial sites in a state of neglect. तो जो तिरुपति का डिस्ट्रिक्ट है ना, वहाँ पर रिसेंटली कुछ एंथ्रोपोमॉर्फिक बरियल साइट्स थी जो बहुत समय के बेसिकली कलेक्शन है आंध्र प्रदेश का, वो राइट now ignore किए जा रहे हैं, क्योंकि उनका मेंटेनेंस वगैरह नहीं हो पा रहा है। So this thing becomes part of your GS1 art and culture ancient India, वहाँ की मेगालिथिक साइट्स को लेकर। मेगालिथ, मेगा का मतलब होता है बड़ा, लिथ का मतलब होता है stone. So it's a large stone जिसको प्री हिस्टोरिक टाइम में कंस्ट्रक्ट किया गया था। तो या तो इसको अकेले अलोन कंस्ट्रक्ट किया जाता है या फिर together with other stones. So if you can look into this image, these are multiple types of stones used. Then उससे एक पूरा स्ट्रक्चर बनाया गया था। मेगालिथ्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता था एज बरियल साइट्स और कमेमोरेटिव मेमोरियल्स। बरियल साइट्स मतलब कि if some of the prominent person या तो कोई लीडर या फिर कोई किंग वगैरह, if they dies, तो वेर एवर there are, उनका जो फ्यूनरल वगैरह होता है ना, उसके बाद एक मेमोरेंस में उनकी याद के अंदर एक पर्टिकुलर प्लेस पर एक मेगालिथ सेटअप किया जाता था। तो जो फॉर्मर्स हैं वो सारी की साइट्स हैं। एक्चुअल बरियल रिमेन्स का मतलब होता है डॉल्मेनॉइड सिस्ट, ठीक है। कैरन सर्कल्स होते हैं, कैपस्टोन्स होते हैं, ये अलग अलग टाइप्स होते हैं। तो जनरली जो डॉल्मेनॉइड सिस्ट होते हैं ये बॉक्स तरह के स्टोन बरियल के चैम्बर्स होते हैं। कैरन सर्कल्स में सर्कल्स होते हैं, डिफाइंड पेरिफेरी, पेरिफेरी मतलब होता है बाउंड्री। कैपस्टोन का मतलब हो गया डिस्टिंक्टिव, यानी कि अलग अलग तरह के मशरूम शेप के बरियल चैम्बर्स होते हैं जनरली जो केरला में मिलते हैं। फिर जो सैक्रोफेगस होता है ना, जिसके अंदर मोर्टल रिमेन्स होते हैं, वो टेराकोटा का बना होता है। अब इंडिया के अंदर जो आर्कियोलॉजिस्ट ट्रेस देखने को मिलता है वो होता है आयरन एज से आता है, है ना। हालांकि कुछ जो साइट्स हैं वो बाद में 2000 BC तक भी एक्सटेंड करती हैं। मेगालिथ्स indian सब कॉन्टिनेंट में बहुत जगह पर फैले हुए हैं। मोस्टली जो चीज़ें हमको देखने को मिलेगी पेनिनसुलर इंडिया में मिलेंगी, एंड महाराष्ट्र में जो कि विदर्भ रीजन है, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना। कुछ मेजर मेगालिथिक साइट्स का एक छोटा सा मैप है यहाँ पर, जैसे कि बुरजाओं हो गया, मेहरगढ़ हो गया। अब ये अगर आप देखोगे जहाँ जहाँ पर ये ट्रायंगल बने हुए हैं ना, जैसे भीमबेटका हो गया ट्रायंगल, तो ये पैलियोलिथिक साइट्स हैं और ये नियोलिथिक साइट्स हैं। जहाँ पर ये डॉट्स वगैरह बने देखने को मिलेंगे आपको, जो कि जैसे ब्रह्मगिरी हो गया एंड आदिचानल्लूर हो गया, ये मेगालिथिक साइट्स हैं। There are certain stars also, ये मॉडर्न सिटीज़ है, यहाँ कोलकाता हो गया, मुंबई हो गया, यहाँ पर भी हमें देखने को मिलेगा। सो ये जो हो गया हमारा क्या कहते हैं स्क्वायर वाला जो हो गया है, these are Neolithic sites. So Halur वाला हो गया एंड पय्यमपल्ली हो गया। तो ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें, दाउजली हार्डिंग हो गई, ये तो आपको मैप ड्रॉ करना पड़ेगा because there have been questions previously based on this map. In the section of international relations we have this topic G20 को लेकर के। We want G20 heads to meet and solve issues, ये स्टेटमेंट दिया था इंडोनेशियन एम्बेसडर जो इंडिया के लिए, उनका नाम है Ina Krishnamurthy. There was a question previously based on G20 2020 के प्रीलिम्स में आया था। In which of the following groups are all the four countries members present? Number 1 is Argentina, Mexico, South Africa, Turkey.
Australia, Canada, Malaysia, New Zealand, Brazil, Iran, Saudi Arabia, Vietnam, Indonesia, Japan, Singapore and South Korea. Please try to answer this question in the comment section. अभी रिसेंटली न्यूज़ में ये था कि नवंबर 2022 में, जो कि राइट now चल रहा है, इंडोनेशिया में एक 17th G20 की heads of state and government की समिट होने वाली, जो राइट now चल रही है। So it is 13th of November and it is going on there. India को प्रेसिडेंसी मिलेगी G20 की एक साल के लिए। तो इंडिया G20 की प्रेसिडेंसी में इन्वाइट करेगा Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain and UAE as their guest countries. एक शब्द होता है उसको बोलते हैं ट्रॉयका। ट्रॉयका का मतलब होता है जो ग्रुपिंग के अंदर ना करंट में कौन है उसका लीडर, प्रीवियसली कौन था और अपकमिंग प्रेसिडेंसीज किसकी है। तो करंटली अभी देख रहे हैं तो इंडोनेशिया में हो रहा है, that mean Indonesia is the leader. Upcoming का मतलब जो प्रीवियस वाला था वो ब्राज़ील में हुआ था एंड अब जो नेक्स्ट होगा वो होगा इंडिया के अंदर। तो ये ट्रॉयका पता होना चाहिए हमको। तो इंडिया, इंडोनेशिया एंड ब्राज़ील इस ट्रॉयका को फॉर्म करते हैं। तो पहली बार जो होगा कि ये जो ट्रॉयका है ना, इसमें तीनों की तीनों डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं और ये इमर्जिंग इकोनॉमीज़ भी हैं। As per the upcoming G20 की जो समिट है उसमें कुछ प्रायोरिटीज़ हैं। एक तो है inclusive, equitable and sustainable growth, then lifestyle for environment. ये जो टॉपिक था it was given by prime minister Modi, जो COP26 हुआ था ना वहाँ पर ग्लासगो में लास्ट ईयर हुआ था, and there was PYQ on the mains from COP26। तो this keyword was given by our own prime minister. Then women empowerment, digital public infrastructure, skill mapping, culture tourism and developmental cooperation, fight against economic crime. G20 क्या है, इसको हम लोग ग्रुप 20 भी बोलते हैं। 1999 के अंदर जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुए थे ना 1990s के, उसके बाद इसको फॉर्म किया गया था। इसमें उस टाइम पर जो फाइनेंशियल क्राइसिस थे वो ईस्ट एशिया में और साउथ ईस्ट एशिया में देखने को मिले थे। ओवरऑल इनका एम है कि जो मिडिल इनकम कंट्रीज़ होती है, जिनको हम शॉर्ट में MIC भी बोलते हैं, उनको ग्लोबल लेवल पे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में सिक्योर करना। टुगेदर G20s में ओवरऑल 60% वर्ल्ड की पॉपुलेशन है, 80% वर्ल्ड की GDP है और 75% वर्ल्ड का ग्लोबल ट्रेड होता है। If you talk about the members then you get your answer of this PYQ also. The answer will be first one. Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK, US and EU. So Turkey is there, South Africa is there, Mexico is there and Argentina is there. So as per this, the question answer to this question is the first one. Spain इसमें एक इनवाइटेड परमानेंट गेस्ट की तरह है। If you talk about the presidency, ये हर साल प्रेसिडेंसी रोटेट करती है एंड ट्रॉयका हम लोगों ने देख लिया था। मैंडेट की बात करते हैं तो कोई परमानेंट इसमें ऐसा सेक्रेटेरिएट नहीं है, G20 का कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है एंड ये कोऑर्डिनेट किया जाता है, जिसको बोलते हैं जो मेंबर्स होते हैं ना, जो उनको कोऑर्डिनेट करते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं हर कंट्री, उनको शेरपास बोलते हैं। तो Sherpas is another word that is used by the Nepalese. So they are the people who escort those who go to the mountain trekking. उनको एस्कोर्ट करने के लिए जो लोग होते हैं उनको शेरपास बोला जाता है। प्राइमरी जो मैंडेट है वो है इंटरनेशनल इकोनॉमिक कोऑपरेशन।
एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं ग्लोबल इकोनॉमिक एजेंडा में। 1999 से 2008 तक, यानी कि ऑलमोस्ट फॉर ए डेकेड, इन्होंने एक जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स वगैरह होते हैं ना, उनसे लेकर के फाइनेंस मिनिस्टर से लेकर के हेड ऑफ स्टेट तक, ये पूरा का पूरा फॉरम जो था वो इस तरीके से परफॉर्म करता था कि ये सब लोग मिलते थे, सेंट्रल बैंक गवर्नर्स मिलते थे, फाइनेंस मिनिस्टर्स मिलते आए हैं, हेड ऑफ स्टेट्स मिलते आए हैं। तो this was about G20। There is a small correction in this thing. मैं एक चीज़ करेक्ट करना चाहूँगा, खास करके जो ट्रॉयका को लेकर के। ट्रॉयका में एक्चुअली क्या होता है ना कि एक तो जो करंट है that is Indonesia, एक होता है प्रीवियस, प्रीवियस में एक्चुअली इटली आएगा, ठीक है, और जो नेक्स्ट होगा इंडिया, तो वो है इंडिया। तो ट्रॉयका भी ये चल रहा है because previous happened in Italy. जब मैं देख रहा था मेरे को सडनली लगा कि ब्राज़ील नहीं हो सकता, ब्राज़ील फ्यूचर में होगा आफ्टर this. तो ट्रॉयका का मतलब होता है प्रीवियसली कौन सा, सॉरी अभी कौन सा चल रहा है करंट में, प्रीवियसली किस कंट्री के पास है प्रेसिडेंसी और फ्यूचर में किसके पास होगी। तो right now it is with Indonesia, earlier it was with Italy, next 2023 it will be with India. So ये चीज़ थोड़ी सी करेक्ट कर लेना। We have this topic, activists ask election commission to stay the sale on the electoral bonds. GS2 का टॉपिक है, polity in constitution, election commission, electoral bonds. तो रिसेंटली गुजरात के जो असेंबली पोल्स हो रहे हैं वहाँ पर एक ट्रांसपेरेंसी कैंपेनर हैं और RTI activist हैं, तो उन्होंने कंप्लेन की थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ कि उन्होंने डिमांड की थी कि ये जो अनशेड्यूल्ड सेल होती है ना इलेक्टोरल बॉन्ड्स की, इसको रोक दिया जाए। इससे पहले हमारा ये टॉपिक ना एग्जाम में न्यूज़ में आ चुका था, तो एग्जाम में नहीं आया, न्यूज़ में आया था। तो recently State Bank of India ने भी एक डेटा रिपोर्ट शेयर की थी। उन्होंने कहा था कि जो डोनेशन जाते हैं ना पॉलिटिकल पार्टीज़ को थ्रू these electoral bonds, वो 10,000 करोड़ को क्रॉस कर चुके थे। तो जुलाई 2022 में 21st cell conduct की गई थी इलेक्टोरल बॉन्ड्स की। तो उसमें पता चला था कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जो परचेज थे ना पार्टीज़ को मोर, मतलब अनदर 389 करोड़ रुपीज़ मिले थे। तो टोटल अमाउंट कलेक्ट हुआ था पार्टीज़ के द्वारा वो था 10,246 करोड़ 2018 से लेकर, जब से इस स्कीम को लागू किया गया था। इलेक्टोरल बॉन्ड्स क्या होते हैं? पहली बात तो इन बॉन्ड्स को इशू कौन कर सकता है और कैश कौन कर सकता है? स्टेट बैंक की। अब इलेक्टोरल बॉन्ड में क्या होता है ना, हमारे पास एक बैंक हो गया जैसे SBI हो गया, और हमारे पास पार्टीज़ हो गई, एंड हमारे पास एक इंडिविजुअल सिटीज़न हो गया। अब ये सिटीज़न को अगर इस पार्टी को पैसा देना होता है ना, तो ये डायरेक्टली पैसा नहीं दे सकता। ये क्या करता है, ये SBI के पास जाएगा, SBI के पास बॉन्ड्स होते हैं 1000 रुपये का, then 10,000 rupees का, उसके बाद 1 लाख रुपये का, एंड then 10 lakh rupees का, इस तरीके से। तो सिटीज़न जाएगा SBI के पास, वो उनको अपना कैश देगा, SBI इनको एक बॉन्ड देगा। बॉन्ड का मतलब होगा एक पेपर। अब ये बॉन्ड जो होता है ये पर्सन डिपॉजिट कर सकता है पार्टी को, और पार्टी इस बॉन्ड को फिर कैश करा सकती है SBI के थ्रू। ये प्रोसेस जो था ना, ये पूरा का पूरा लाया गया था ट्रांसपेरेंसी को लाने के लिए। तो सिर्फ एलिजिबल पार्टीज ही इनको रिडीम करा सकती हैं, वो सेम चीज़ डिपॉजिट कर सकती हैं उस अमाउंट को अपने बैंक में। बॉन्ड्स को इशू किया जाता है इन डिनोमिनेशन 1000, 10,000, 1 लाख और 10 लाख में। तो 10 दिन के लिए अवेलेबल होते हैं बॉन्ड, साल में 4 बार, जनवरी में, अप्रैल में, जुलाई में, अक्टूबर में। एंड ये सब कुछ मेंटेन किया, डिसाइड कौन करता है? Central government.
कौन कौन एलिजिबल होता है? तो वो पार्टीज़ बेसिकली जो हमारे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में मेंशन किया गया सेक्शन 29A, जिन्होंने एटलीस्ट 1% से ज़्यादा अपनी सीट्स वगैरह रिजर्व की होती हैं लास्ट जनरल इलेक्शन में या फिर लेजिस्लेटिव असेंबलीज में, सिर्फ वो इलेक्टोरल बॉन्ड्स रिसीव कर सकती हैं। तो are the electoral bonds a concern for India? पहली बात तो हमारा जो बेसिक आइडिया था ना, ये उसी को थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्ट करता है। तो हमारा जो क्रिटिसिज्म देखने को मिल रहा है ना इलेक्टोरल बॉन्ड्स का, वो है कि ये जो उनका पर्पस था ना, वो था ट्रांसपेरेंसी लेके आना इलेक्शन फंडिंग में, वही चीज़ ये नहीं कर पा रहे हैं। यानी कि क्रिटिक्स ने बोला था कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो ना एनोनमस होते हैं। अब अपोजिशन पार्टीज़ वगैरह को पता नहीं चल पाता, रूलिंग पार्टी को पता नहीं चल पाता किसने किसके पास कितना पैसा दिया। इंटेंशन हमारी ये थी पता करना कि पता चले कि कौन किसको कितना पैसा दे रहा है, बट यहाँ पर इनको अनोनमस रखा गया है, तो कौन पर्सन जाके पैसा डिपॉजिट कर रहा है इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर के पता नहीं चल पाता। एक्सटॉर्शन की पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, तो गवर्नमेंट के खुद के द्वारा ओन्ड SBI के द्वारा ये बेचे जाते हैं, तो गवर्नमेंट को पता हो चल सकता है ना कि कौन उनके ओपोनेंट्स को फंडिंग दे रहा है। कि SBI government का बैंक है तो गवर्नमेंट चाहे तो SBI से इन्फॉर्मेशन निकलवा सकती है चुपचाप। अब ब्लो टू डेमोक्रेसी, तो फाइनेंस एक्ट 2017 में कुछ अमेंडमेंट किए गए थे जहाँ पर यूनियन गवर्नमेंट ने उन पॉलिटिकल पार्टीज़ को एग्जेम्प्ट कर दिया था कि they should not disclose donations received through electoral bonds. इसका मतलब वोटर्स will not know कि कौन से इंडिविजुअल कंपनी ऑर्गेनाइजेशन ने उस पार्टी को फंड किया और कितना किया। हाउएवर जो हमारी रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, सिटीजन के पास एक राइट होता है जब वो अपनी वोट को कास्ट करते हैं, they also need to know किसको प्रेजेंट कर रहे हैं, किसके पास कितना पैसा जा रहा है। एक राइट टू नो होता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो राइट टू नो होता है ना, ये बेसिकली हमारा right to freedom of expression के अंडर आता है indian कॉन्स्टिट्यूशन में, कहीं ना कहीं उसको कॉम्प्रोमाइज़ करता है। हमारे एक टॉप इलेक्शन कमीशन के साथ ही मेंशन किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में to conduct free and fair elections. ये इलेक्टोरल बॉन्ड जो होते हैं ना, सिटीजन की जब डिटेल देते ही नहीं है, then they are not fair elections. Then there is crony capitalism. तो पहले पॉलिटिकल डोनेशंस के ऊपर ना कुछ एक तो अनोनमस हुआ करता था, कौन से बिजनेसमैन ने किस कंपनी ने कितना पैसा दिया है। अब जो इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम है ना, ये पहले वाली सारी लिमिट्स हटा दी उन्होंने पॉलिटिकल डोनेशंस की ना। अब इलेक्शन में जो भी फंडिंग वगैरह जाती है ना, they allow कर दिया इनको कि वेल रिसोर्ड कॉरपोरेशन से। इसके कारण क्या होता है, क्रॉनिक कैपिटलिज्म आ जाता है। क्रॉनिक कैपिटलिज्म के अंदर क्या चीज़ें होती है ना, तो अपने आप में एक इकोनॉमिक सिस्टम ही है ये क्रॉनिक कैपिटलिज्म। इसमें क्लोज म्यूचुअली एडवांटेजेस रिलेशनशिप होती है बिजनेस लीडर की और गवर्नमेंट ऑफिशियल की। कहने का मतलब ये है, मान लो रिलायंस है, तो रिलायंस क्या करेगा, रिलायंस एक जो रूलिंग गवर्नमेंट है उनको बोलेगा कि मैं अपना ये प्रोजेक्ट पास कराना चाहता हूँ and you need to pass this project, मैं आपकी कंपनी, मैं आपकी पार्टी को इतनी फंडिंग दे दूंगा, मे बी लाइक 1 करोड़ की दे दूंगा या 50 करोड़ की या 1000 करोड़ की, जो भी होता है। This is how it goes. Basically आप एडवांटेज एक्सचेंज करते हो कि मैं आपको ये एडवांटेज दूंगा, आप मुझे वो एडवांटेज दो। तो ये कहीं ना कहीं चलता है। पहले एम ये था कि पता चल जाएगा तो people will try to, like it was meant to deter. कहीं ना कहीं लोगों को पता चलेगा कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस तरीके से ओपन में लार्ज अमाउंट देना ठीक नहीं है, बट वो डेटरेंस वाली जो चीज़ थी ना, वो स्टिल अभी भी प्रेवलेंट है वो।
इसलिए SBI की रिपोर्ट से पता चला था कि ये इतने ज़्यादा अमाउंट में जब जा रहा है तो not that much effective. Way forward क्या हो सकता है, हम लोग पॉलिटिकल फाइनेंसिंग के ऊपर रेगुलेशन लगा सकते हैं, है ना। एक जो करप्शन का एक विशियस साइकिल होता है, we can try to reduce this, and जिसके कारण हमारी डेमोक्रेटिक पॉलिटी की क्वालिटी ख़राब होती जा रही है। तो करंट कानून जो है उसमें जो भी लूपहोल्स हैं we can try to fix them, and हमारी जो मशीनरी उसको ज़्यादा अकाउंटेबल यानी कि जवाबदेह और पारदर्शी ट्रांसपेरेंट बना सकते हैं। The voters they can be made aware, उनको थोड़ा सा अवेयरनेस कैंपेन से हम बता सकते हैं कि किस तरीके से उनका मनी का मिसयूज़ हो सकता है, पॉसिबिलिटी क्या है। अगर वोटर्स रिजेक्ट करें कैंडिडेट्स को, पार्टीज़ को जो उनको ब्राइब करते हैं, then हमारा जो डेमोक्रेसी होगी वो एक स्टेप हायर चली जाएगी। टॉपिक है Murmu to visit Birsa Munda's village on November 15। जो हमारे प्रेसिडेंट हैं current, she will be visiting 15 November को जो बिरसा मुंडा का विलेज था वहाँ पे। तो 1875 में मुंडा ट्राइब के अंदर छोटा नागपुर प्लेटू में बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था। ये टॉपिक हमारे GS1 का है, मॉडर्न हिस्ट्री का, ट्राइबल रिबेलियन में बिरसा मुंडा जो पर्सनालिटी उनके बारे में। इस पर पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आ चुका है, मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया बट क्वेश्चन आ चुका है। उन्हें हम धरती अब्बा के नाम से भी जानते थे। उनका जो मेजर एम था ना, जो उन्होंने किया था वो था कि ट्राइबल कम्युनिटी को ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट खड़ा कर दिया था, क्योंकि वो लोग उनके लैंड राइट्स को लेना चाहते थे। बिरसायत सेक्ट जो है, इनका काम था कि ब्रिटिश कॉलोनियल रूलर के अगेंस्ट एक अवेयरनेस जनरेट करना, एंड जो भी मिशनरीज वगैरह थे जो इन ट्राइबल्स को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करते थे, तो इसी कारण से बिरसा ने स्टार्ट किया था एक फेथ, बिरसायत। तो जो मेंबर्स थे मुंडा और ओराउन कम्युनिटी के, उन्होंने इस बिरसायत सेक्ट को ज्वाइन कर लिया था, और ये उन ब्रिटिशर्स के लिए जो उनको कन्वर्ट करना चाहते थे उनके लिए प्रॉब्लम बन गई थी। अच्छा, ब्रिटिशर्स कन्वर्ट क्यों करना चाहते थे? वो ना क्रिश्चियन मिशनरीज को भेजते थे ताकि इन लोगों को जो उस समय मार्जिनलाइज सेक्शंस थे, they were not well educated, इनको डायरेक्ट क्राउन के साथ कनेक्ट कर सकें। डायरेक्ट क्राउन के साथ कनेक्टिविटी आ जाएगी अगर ये they started to believe in Christianity and all. तो ये उनका एक तरीका हुआ करता था, but somehow people were intelligent enough, उनको समझ में आ गया and they try to rebel. तो मुंडा जो रिबेल था ये ट्राइबल मूवमेंट्स का one of the most important movement था। इसको बिरसा मुंडा ने लीड किया था रांची के साउथ से 1899 से 1900 में। तो इस मूवमेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ देखने को मिली थी। जो लैंड पॉलिसीज़ थी ब्रिटिशर्स की, वो हमारे ट्रेडिशनल लैंड सिस्टम को ख़त्म कर रही थी। हिंदू लैंडलॉर्ड्स और जो मनी लैंडर्स थे वो उनकी ज़मीनों को ले रहे थे। मिशनरीज जो थे हमारे ट्रेडिशनल कल्चर को ख़त्म कर रहे थे। उलगुलान और ग्रेट टुमोल्ट जो था, ये मूवमेंट आई थी, इसका नाम था, इसी को मुंडा राज ने स्टार्ट किया था। तो मुंडा ने ट्रेडिशनल सिंबल्स और लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया था। उन्होंने कहा था कि हमें रावण को ख़त्म करना है। रावण का मतलब जो बाहर से आए हैं, यूरोपियंस वगैरह। और बिरसायत के जो फॉलोअर्स थे उन्होंने दिकू और यूरोपियन पावर जो थे, दिकू मतलब बेसिकली आउटसाइडर को बोलते थे, उनको अटैक करना स्टार्ट किया था। उनके पुलिस स्टेशन पर अटैक किया, चर्चेज़ पे, उनकी प्रॉपर्टी को रेड करना स्टार्ट किया था। फिर बिरसा राज का जो फ्लैग था ना, वो था वाइट फ्लैग। वैसे वाइट फ्लैग जो होता है वो सिंबल ऑफ पीस भी होता है। 3 मार्च 1919 में इनको बिरसा मुंडा को अरेस्ट कर लिया गया था ब्रिटिश जो पुलिस के द्वारा, जब वो अपनी गुरिल्ला army के साथ सो रहे थे जमकोपाई फॉरेस्ट में। तो he died because of cholera jail में जब थे, एंड उसी के बाद मूवमेंट जो थी वो फेड आउट हो गई। Let us try to understand the significance of Munda rebellion. इसके बाद क्या हुआ था ना, जो कॉलोनियल गवर्नमेंट के ऊपर ना एक प्रेशर आ गया था, इनको कुछ नए कानून इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे for the land of the tribals. तो उनको पता चल गया था कि ये जो दिकूज हैं, यानी कि जो आउटसाइडर्स हैं, they can not easily take away the land of these tribals. तो इसके बाद उनका आया था छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट 1908 में। इससे पता चल गया था कि जो ट्राइबल पीपल है ना, उनके पास एक बड़ी अच्छी कैपेसिटी है, they can protest against the injustice. उसी के फेवर में झारखंड फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया जाता है। एंड जो स्टेट था वो बेसिकली बिहार रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद आया था 15 नवंबर 2000 को। उस समय जो भगवान बिरसा मुंडा उनको कंसिडर करते हैं भगवान, तो तब से झारखंड का मतलब था the land of forest. तो झारखंड का बॉर्डर जो है वो बिहार के साथ है नॉर्थ में, यूपी के साथ है, छत्तीसगढ़ के साथ वेस्ट में है, साउथ में उड़ीसा के साथ और ईस्ट में वेस्ट बंगाल के साथ है। मोस्टली जो हमारा झारखंड का स्टेट है वो छोटा नागपुर प्लेटू पर है। यहाँ से दामोदर, ब्राह्मणी, खरकाई, सुबर्णरेखा रिवर्स, ये सब ओरिजिन होता है इनका। फॉरेस्ट के अंदर जो population of tigers and Asian elephants है, वहाँ पर बेतला नेशनल पार्क भी है, ये काफ़ी ज़्यादा है। झारखंड में इंडिया का मिनरल और कोल रिजर्व है मैक्सिमम, जो कि 40% से 29% है। यहाँ पर 32 ट्राइबल ग्रुप्स हैं, जिसमें मुंडा है, कोल है, संथल है, उरांव है, खोंड है, असुर है, गोंड है। There are questions based on these thing, tribal area के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। एंड शेड्यूल 6 में इनके बारे में बात की, शेड्यूल 5 में शेड्यूल्ड एरियाज होते हैं, 6 में होता है। फिर हमारा जो पंचायत का एक्सटेंशन एक्ट आया था फॉर the scheduled areas, वो भी कहीं ना कहीं कनेक्ट करता है इसी टॉपिक से। हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है उसमें हम लोग बात करेंगे about the substantial pre symptomatic monkey pox spread found. एक टॉपिक और है पर्सनलाइज्ड सेल एडिटिंग वाला, इसमें हम लोग क्रिस्पर टेक्नोलॉजी और Cas9 के बारे में बात करेंगे, बट ये हम कल कवर करेंगे, तो कल वाली वीडियो में मैं इसको कवर कर दूंगा। आज हम लोग ये जो मंकी पॉक्स वाला है ना, इसको कवर करते हैं, क्योंकि जो CRISPR 9 वाला है ना, मुझे इसमें आपको और सारे डायग्राम्स ऐड करने पड़ेंगे। तो मैंने एक बार रिकॉर्ड किया था, बट I thought कि ये कंटेंट आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। क्रिस्पर वाला क्वेश्चन 2 बार आ चुका है प्रीलिम्स में और एक बार मेंस में भी आया था वहाँ से क्वेश्चन। तो let us try to understand ये जो मंकी पॉक्स वाला टॉपिक था ना, इसमें 2020 में इससे कनेक्टेड एक क्वेश्चन आया था कि critically examine the role of WHO in providing global health security during the COVID-19 pandemic. Recently क्या हुआ था, जुलाई के आसपास ना WHO ने इसको मंकी पॉक्स वायरस को एक ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया था। तो मोर देन 16,000 केसेस देखने को मिले थे इस वायरस के, जो कि स्टार्टिंग में लार्जली कन्फाइंड था अफ्रीका का और बाद में ही फिर स्प्रेड होना स्टार्ट हो गया। पहले तो let us try to understand कि ये किसी भी चीज़ को डिक्लेयर करना कि as an emergency for global health, इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब होगा कि अब ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट बन चुका है, है ना, और ये ज़्यादा कंट्रीज़ में फैल सकता है एंड इसमें हमें ग्लोबल लेवल पर एक कोऑर्डिनेटेड रिस्पॉन्स की रिक्वायरमेंट है।
तो क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं which makes it possible to consider as it as an health emergency? तो वायरस को नॉन एंडेमिक कंट्रीज़ में, यानी कि जहाँ वो पहले नहीं था वहाँ भी स्प्रेड करेगा एंड वो रैपिडली स्प्रेड कर रहा है जहाँ पहले कभी देखा नहीं जाता। तीन क्राइटेरिया होते हैं किसी पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी को डिक्लेयर करने के लिए और WHO decide करता है कि वो तीनों क्राइटेरिया सेट हुए या नहीं। तो तीनों क्राइटेरिया को डिक्लेयर करने का होता है एक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट होना चाहिए और उसमें पब्लिक हेल्थ का रिस्क होना चाहिए दूसरे स्टेट्स को, इंटरनेशनल स्प्रेडिंग, और बेसिकली पोटेंशियली उसमें कोऑर्डिनेटेड रिस्पॉन्स की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो ये जो नंबर्स है ना मंकी पॉक्स के, ये 5 गुना बढ़ गए थे एक महीने के अंदर अंदर ही। फिर कुछ साइंटिफिक सिद्धांत थे, कुछ एविडेंस देखने को मिले थे जिनसे पता चला था कि ये बहुत सारे लोगों को इसके बारे में आइडिया भी नहीं है और अभी जो इन्फॉर्मेशन है वो भी बहुत कम है हमारे पास। ह्यूमन हेल्थ का रिस्क है, इंटरनेशनल लेवल पर स्प्रेड कर सकता है एंड फ्यूचर में हमारा जो इंटरनेशनल ट्रैफिक है उस ट्रैफिक के साथ भी इंटरफेयर कर सकता है। प्रीवियसली डिक्लेयर्ड कुछ इमरजेंसीज के बारे में थोड़ा सा आइडिया रखते हैं। WHO ने पहले भी कुछ चीज़ों को इमरजेंसी में डिक्लेयर किया था। एक तो कोविड-19 का पेंडेमिक था, है ना, 2014 में वेस्ट अफ्रीका में जो इबोला आउटब्रेक हुआ था उस टाइम पर भी, फिर लैटिन अमेरिका में 2016 में जीका वायरस का आउटब्रेक हुआ था एंड उसके बाद राइट now जो कुछ एफर्ट्स चल रहे हैं पोलियो को एरेडिकेट करने के, ये सब के सब एक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट्स में कंसिडर किए जाते हैं। तो जब भी इस तरह की इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है तो उससे ज़्यादा ग्लोबल रिसोर्सेज कलेक्ट हो जाते हैं एंड उस आउटब्रेक को लेकर के लोगों की अटेंशन ज़्यादा हो जाती है। Then people become very concerned about this. Let us try to understand what is this monkey pox. ये एक जूनोटिक डिजीज़ है। जूनोटिक का मतलब होता है कि that it can spread from animals to human beings. तो it is zoonotic. COVID-19 is, अच्छा okay, let's try to answer this question, is COVID-19 a zoonotic disease और नॉट? इसका ओरिजिन तो बैट से हुआ था, तो क्या ये जूनोटिक में काउंट होती है या नहीं होती है? Try to answer this question. Infection को मंकी पॉक्स पहली बार तो 1958 में ही फिगर आउट कर दिया गया था एंड पॉक्स की तरह वही जो अपने जैसे स्मॉल पॉक्स होता है, चिकन पॉक्स वगैरह टाइप का होता है, उसी टाइप की डिजीज़ होती है। Not everything exactly same, but ये वायरस है तो there are similarities but not they are not same. Symptoms क्या होते हैं, उनके बॉडी के ऊपर ना चिकन पॉक्स की तरह ही रैशेस दिखने लग जाते हैं, लेकिन फीवर और उसके बाद हेडेक वगैरह जो होता है वो यूजुअली ज़्यादा होता है। चिकन पॉक्स में इतना नहीं होता जितना मंकी पॉक्स में ज़्यादा होता है। अर्ली जो स्टेज होता है ना मंकी पॉक्स को हम लोग थोड़ा सा डिस्टिंग्विश कर सकते हैं स्मॉल पॉक्स से, क्योंकि हमारा जो लिम्फ ग्लैंड होता है ना वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है वहाँ पे। प्राइमरी इन्फेक्शन जो होता है वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से हो सकता है, ब्लड से, बॉडीली फ्लूइड से या फिर कोई और चीज़ से, तो फ्लूइड वगैरह के कॉन्टैक्ट से हो सकता है। ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन भी हो सकता है, जो कि अगर हमारा इन्फेक्टेड रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो होता है उसके सिक्रीशंस के थ्रू। ट्रांसमिशन जो होता है वो इनोकुलेशन के थ्रू होता है, या फिर जो बेसिकली हम बोलते हैं प्लेसेंटा के थ्रू भी होता है, यानी कि मदर जो प्रेग्नेंट होती है उनके बच्चे को भी वो ट्रांसफ़र हो सकता है।
वल्नरेबिलिटी की बात करें तो बहुत रैपिडली स्प्रेड कर रहा है और 1 out of 10 deaths is infected. तो ये तो स्प्रेड तो काफ़ी कर रहा है, यानी कि अगर 100 में से 10 लोगों की डेथ हो जाती है, अगर जो लोग 100 लोग अगर इन्फेक्टेड हैं तो 10 तो उसमें मरेंगे मरेंगे। ट्रीटमेंट एंड वैक्सीन की बात करें तो कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट या वैक्सीन अभी तक अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो यूरोपियन यूनियन है उन्होंने रिकमेंड किया था कि जो स्मॉल पॉक्स वैक्सीन है इम्वानेक्स, उसको यूज़ कर सकते हैं जब WHO ने डिक्लेयर किया था इसको। तो this was all about today's topics. Please try to be regular and do mention if there are certain more changes which are required. I'll try to be more regular and upload the videos before 8 a.m. My aim is to upload the video before 8 a.m. and sometimes it gets delayed because of certain reasons if I keep traveling from here to there, and I prefer to travel early in the morning, that's why I couldn't record, travel करते हुए record हो नहीं सकता. But I'll try to bring it up to a uniformity कि 8 बजे तक ही upload हो जाए. Thank you very much. Keep supporting.